हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। तो कुछ टाइम बाद इस चैनल को I hope four years complete हो जाएँगे और मैंने काफी बार लेक्चर्स के दौरान आपको ये बताया कि मेरा एम था डिफेंस फोर्सेज में जाना, मैंने एसएसबी दी, सिलेक्शन हुआ, बट मेडिकल रीजन की वजह से मैं डिफेंस फोर्सेज को ज्वाइन नहीं कर पाया। आज इतने सालों के बाद एक वीडियो में थोड़ी सी हम बातचीत कर पा रहे हैं कि डिफेंस फोर्सेज में जो स्कीम आया उसके रिगार्डिंग, और उसका मेन रीजन ये भी है कि ये हम सबके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो अगर डिफेंस फोर्सेज में हो सकता है, मैं बड़ा सरप्राइज हूँ कि ये काम डिफेंस फोर्सेज में हो रहा है तो बाकी जगह भी हो सकता है, बाकी जो भी आप एग्जाम की तैयारी करें वहाँ पर भी ये हो सकता है। और ऐसी कुछ बातचीत आज से लगभग एक साल पहले यूपी गवर्नमेंट के एग्जाम्स के लेकर बातचीत हुई थी, जिस पर फिर थोड़ा बहुत हंगामा भी हुआ था। फिर उसका क्या फाइनल स्टेटस रहा ये भी मतलब फाइनल उस पर कोई वर्डिक्ट नहीं दिया गया कि उसमें आगे होने क्या वाला है। हम जानेंगे इस स्कीम के बारे में, ठीक है। तो अब तक डिफेंस फोर्सेस की बातचीत इसलिए नहीं थी क्योंकि अपने साथ जो भी स्टूडेंट्स जुड़े हैं वो एसएससी के हैं या फिर मतलब डिफेंस को छोड़ के बाकी जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उसके हैं, ठीक है। तो एक बार इस स्कीम के बारे में जानिए, एंड में यार इस पर आपको विचार देना ही देना है, उसको देखिएगा, पूरा देखिए, क्योंकि ये हम सब के लिए मतलब जो भी एस्पिरेंट तैयारी कर रहा है किसी भी जॉब के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका नाम AGNIPATH है और अब आप देख रहे होंगे देश में कई जगह अग्नि लग रही है। कारण क्या है, देखो एक बार ब्रीफ में बात कर लेता, आई होप आपने देखा भी होगा कि what actually AGNIPATH scheme is, but एक बार दो मिनट का समय लेके मैं शॉर्ट में बता देता हूं कि जिनने नहीं देखा है वो भी समझ पाए। अभी तक जो डिफेंस फोर्सेज में रिक्रूटमेंट होता था आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में, उसमें कोई कभी रिटन टेस्ट हुआ, कुछ जगह पे रिटन टेस्ट नहीं भी होता था, सीधे रैली होती थी, ठीक है। तो मतलब रिटन टेस्ट हुआ, फिर मेडिकल हुआ, ठीक है, फिर फिजिकल भी हो गया और फाइनली जो है आपको जॉब मिल गई। तो वो जो जॉब रहती थी वो परमानेंट कमीशन रहता था। दूसरी बात, ये जो रिक्रूटमेंट स्कीम लगाया गया है, दो क्लास होती है, एक आप जानते हैं एक ऑफिसर क्लास हो जाती है और एक हो जाती है हमारी सोल्जर्स। तो ये जो रूल अप्लाई किया जा रहा है ये सोल्जर्स क्लास में अप्लाई किया जा रहा है। अब भाई करना तो ऑफिसर्स में भी चाहिए था, चलिए उस पर बाद में आगे आएँगे। तो जो ये रिक्रूटमेंट है ये क्या कहता है कि सब कुछ प्रोसेस वही रहेगा, बस अब फॉर एग्जाम्पल अगर हम 100 लोगों को रिक्रूट करते हैं तो उसमें से 4 साल के बाद हम 25 को परमानेंट कमीशन दे देंगे, यानी उनको पेंशन और जो भी एक डिफेंस सर्विस पर्सनल को फैसिलिटीज मिलती थी वो सारी मिलेंगी। लेकिन जो 75 निकाल दिए जाएँगे उनको कोई फैसिलिटी नहीं दी जाएगी, उनको जो है बस एक सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा, वो उस पर क्या मेंशन होगा कि इनने यहाँ पर सर्व किया है, इस तरह की बातें लिखी होंगी। साथ ही साथ आपको जो भी सैलरी बेसिक मिलती है वो 4 साल तक थोड़ी थोड़ी बढ़ेगी और रिटायरमेंट पर if I am not wrong 11 lakh कुछ रुपए दे दिए जाएँगे, जो कि बहुत बड़ा भी अमाउंट नहीं है, क्योंकि यार रिटायरमेंट होने के बाद कईयों को नहीं पता होता है कि पैसा किस तरीके से इन्वेस्ट करना है, है ना। और 4 साल का समय बहुत लंबा भी नहीं होता है। उसमें उसके बाद वो आके मतलब कहाँ चार साल बीतते हैं पता ही नहीं चलता है। जैसे मैंने जॉब करी थी, दो साल मैंने जॉब करी इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के रूप में और तीन साल मैंने लगाए फाइनली रिजाइन करने में। तीन साल सोचना पड़ा कि रिजाइन करें ना करें, और यहाँ चार साल तो यार यूं ही बीत जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मेन दिक्कत की बात यह है कि चार साल के बाद फिर से आपको एक नई शुरुआत करनी है। अब ये था एक ब्रीफ इसका। अब इसके फायदे नुकसान क्या है, ये मेरे विचार है, हो सकता है कोई आप में से इसमें सहमत ना हो तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय लिखिएगा, गुस्सा होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, फायदे इसके हम जो सोच पा रहे हैं, मैं लिख के भी लाया हूं बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है, ताकि कोई पॉइंट मिस ना हो जाए। ठीक है, कि यहाँ पर तीन गुना एक्स्ट्रा रोजगार मिल रहा है, ये जैसे एक की आवश्यकता है तो तीन चार रिक्रूट किए जा रहे हैं, यानी तीन एक्स्ट्रा जा रहे हैं, बट वो तीन चार साल के लिए, बाद में क्या होगा वो एक्स्ट्रा रहेंगे, कुछ निकलेंगे, उसकी उसकी भरपाई जो है, जो ये एक्स्ट्रा होंगे वो कर रहे होंगे, इनको पेंशन नहीं देनी पड़ेगी, तो एक तरीके से ये विन विन सिचुएशन रहेगी। दूसरा, यहाँ पर धांधली शायद कम हो जाए। धांधली जैसे कि पहले पांच लाख रुपए ले लिए या छह लाख रुपए ले लिए, और ऐसी बातें होती थी कि फाइनल रिक्रूटमेंट ये जो दलाल वगैरह ये करवा देते थे। अब वो हो सकता है ना हो, क्योंकि अभी भाई फाइनल तो है नहीं सिलेक्शन, चार साल के बाद निकाल भी सकते हैं, तो दलाली कम हो सकती है, रेट कम हो सकता है, बट खत्म हो जाए वी आर नॉट श्योर. एक सर्टिफिकेट मिलेगा और उसमें आपको प्राथमिकता दी जाएगी, एक प्रेफरेंस दी जाएगी पैरामिलिट्री फोर्सेस में जॉब करने के लिए। अभी यहां पर प्राथमिकता है, प्रेफरेंस है, एश्योरेंस नहीं है कि जॉब दी ही जाएगी, कुछ कोटा वगैरह दे दिया जाएगा। तो यही थोड़े से इसके प्रोज थे। तो अगर इसके कॉन्स की यानी नुकसान की बात करें तो वो थोड़े से ज्यादा है। आप जानते हैं कि कोई भी हम जॉब करते हैं तो उसमें हमें एक एपीआर दिया जाता है, नहीं that is annual performance report, कि मैंने कैसा काम किया, वो हमारे सीनियर्स ही देते हैं। तो उसी के आधार पर जहां तक है रखा जाएगा, जो भी 25% है उनको, तो भाई चापलूसी ज्यादा करनी पड़ेगी, एकदम चाटुकारी करनी पड़ेगी। और सर्विस में यार मतलब सर्विस एक बहुत बड़ी बात होती है, मतलब कोई भी नौकरी होती है उसे हम जॉब कहते हैं कि यार I am doing job in this department that department, but यार फौज जो है ना वो एक सर्विस है, आप जानते हैं, मतलब वो एक भावना एक अलग ही आती है, है ना, कि देशभक्ति, तो वो सर्विस है, they are serving the nation. अब कोई टिप्पणी कर भी देता है वो अपने बुद्धि विवेक के हिसाब से। किसी मंत्री जी ने कहा भी था कुछ टाइम पहले, आपको याद भी होगा कि अगर मरने से इतना डर ही लगता है तो फौज में ये लोग जाते क्यों हैं, इन्हें उसकी तनख्वाह दी जाती है। अब यार उनसे पूछो कि मरने के लिए कौन, मतलब कितनी तनख्वाह देगा किसी को। देशभक्ति आपने कईयों के अंदर देखी होगी, वो कई ऐसे मेरे दोस्त में जो डिफेंस फोर्सेस में, यार उनने पैसे के लिए, अभी पीछे मूवी भी आई थी मेजर करके, यार उनके पास पैसे की कमी नहीं थी, बट एक वो, एक वो जो देशभक्ति है ना वो चीज अलग है। तो उसमें ये चीज कर दी और ऐसे टिप्पणी करना, तो वो चीज गलत है। और वहां पे जाके फिर चापलूसी करनी पड़े वहां पे परमानेंट कमीशन के लिए, तो ये और ही बेकार है। ठीक है, उसके बाद हो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि अगर डिफेंस में, मतलब मैं सोच भी नहीं सकता था कि डिफेंस में ये चीज हो सकती है, अगर डिफेंस में ये चीज लागू हो गई, जो कि मतलब उस पर फाइनल पूरा अप्रूवल मिल चुका है, तो ये बाकी एग्जाम्स में लागू करना कोई मुश्किल बात नहीं होगी।
और आगे जाकर ऐसा हो सकता है कि जैसे डिफेंस ही एक है, सॉरी डिफेंस नहीं, डिफेंस के साथ साथ मंत्री भी हैं जिनको अभी भी पेंशन मिलती है। जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं डिफेंस फोर्सेस को छोड़कर उनमें से किसी को भी वो 60 साल तक भी नौकरी करते हैं तो उनको पेंशन नहीं मिलेगी, क्योंकि उनको तो करोड़ों रुपए मिल ही रही है ना तनख्वाह के रूप में। लेकिन जो नेता लोग होते हैं वो चाहे एक दिन के लिए भी अगर नेता रहते हैं तो उनको जो है पेंशन मिलेगी। और एक ये डिफेंस फोर्सेस में था, पेंशन एक ऐसा चार्म है जिसका जो जो है एक क्रेज लाता था कि यार चलो हमारा बुढ़ापा सुरक्षित है तो हम सरकारी नौकरी करें, तो बाकी सरकारी नौकरियों में से तो खत्म ही हो गया। एक नेताओं को आवश्यकता है और डिफेंस फोर्सेस में तो अभी चल रहा है। बट जिस तरीके से अभी पिचहत्तर परसेंट को हटा देंगे और पच्चीस परसेंट को ही रखेंगे तो आगे जाके उनसे भी ये बोला जा सकता है कि हमने आपको नौकरी दी है, आपको साठ साल तक सैलरी दे रहे हैं, उसी में आप शुक्र मनाओ, पेंशन हटा देंगे तो उसमें भी कितना ही विरोध होगा। मतलब पेंशन में वो पच्चीस परसेंट लोग ही विरोध करेंगे जो फाइनली जॉब में होंगे, तो उससे भी मुझे नहीं लगता कि वो भी रहेगा और पेंशन वहां भी खत्म हो सकती है और बाकी जगह शायद जहां एक जगह बची है वहां पे चलती ही रहे, वहां से पता नहीं कब हटेगी। और मेरा मानना यह है कि डिफेंस में सबको सर्व करवाना चाहिए, अगर करवाना है तो अगर आपको एक्स्ट्रा फोर्सेस चाहिए, देखो कोई है परमानेंटली अपना पूरा जीवन देश को दे रहा है, समर्पित कर रहा है, उसको रखना चाहिए उस, बट अगर कुछ एक्स्ट्रा फोर्सेस की आवश्यकता थी, फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी रशिया यूक्रेन का वॉर हो गया, तो वहां पे सभी लोगों को जो है वॉर की ट्रेनिंग पहले ही थी या आर्मी की ट्रेनिंग पहले ही थी, तो वो देश को थोड़ा सा देश के लिए फाइट कर पाए, तो उसके लिए हमें अलग से भर्ती निकालनी चाहिए। जैसे कि टेरिटोरियल आर्मी आपने सुना होगा कि 40 साल तक आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप साथ में दूसरा जॉब भी कर सकते हैं, वो अलग रखना चाहिए था और इस एक्चुअल फोर्स को अलग रखना चाहिए था। सर्व करवाओ, सबसे करवाओ, सबको एक साल जाना है देश के लिए, मतलब सेवा करनी है, और आप वहां से जो भी लर्निंग कर लेके आओगे वो डेफिनेटली आपको डेली लाइफ में बहुत हेल्प करेगी, आपको डिसिप्लिन बनाएगी, आपको जीने की नई दिशा देगी, आपको ये समझ में आएगा कि भाई जीवन जो आपको मिला हुआ है, मुझे मिला हुआ है, हम सबको मिला हुआ है, हम शांतिपूर्वक यहाँ रह रहे हैं, वो बहुत बड़ी बात है। और वहां पर क्या कंडीशंस हैं, वो जिस कंडीशन के थ्रू गुजर रहे हैं सिपाही लोग, वो भी हम महसूस कर पाएंगे, उनके लिए हमारी रेस्पेक्ट और बढ़ेगी। ठीक है, हम थोड़ा भौतिक सुख से बाहर आ पाएंगे कि भाई लोग इस तरह भी रह रहे हैं, तो हमें भी, आप समझ पा रहे होंगे भावनाओं को। ठीक है, तो सबको सर्व करवाएं, लेकिन वो चीज नहीं अप्लाई कर पाएंगे, क्यों? क्योंकि हमारे देश में कई करोड़पति अरबपति हैं, उसी पर देश चल रहा है, तो उनके बच्चे थोड़ी जाके सर्व करेंगे, क्योंकि जान का खतरा है ना। तो भाई सिपाही मरे कोई दिक्कत नहीं, अपना नहीं मरना चाहिए। नेता लोग हैं, उनके भी बच्चे नहीं जा सकते हैं, तो उनकी मजबूरी है, तो वो चीज नहीं है। और लास्ट अगर इन शॉर्ट में बोलूं तो अगर मेरा कोई छोटा भाई बहन हो, क्योंकि अब तो लड़कियां भी डिफेंस में जाने लगी हैं, बट लड़कियां भी केवल ऑफिसर्स कैडर में जा रही हैं, तो मैं तो छोटे भाई को यही कहूँगा कि भाई दूसरे किसी बिज़नेस की या किसी सरकारी नौकरी की तैयारी करो, क्योंकि बहुत सीधी सी कैलकुलेशन है, क्योंकि जॉब एश्योरेंस तो है ही नहीं कि भाई आप वहाँ से छोड़ के आओगे तो आपको दूसरा जॉब मिल ही जाएगा। बात करें कि वो जो 12 लाख रुपए मिल रहे हैं और आपकी सेविंग तो कुछ खास हो नहीं पाएगी तीस पैंतीस हज़ार रुपए में, और आगे कुछ फैसिलिटी भी नहीं है कि मेडिकल फैसिलिटी मिल रही हो, कोई पेंशन वेंशन नहीं है, तो कोई उतना फ़ायदे का मुझे सौदा नहीं लगता है। हाँ, कोई जॉब एश्योरेंस होती है तो बिल्कुल हम कहते हैं। आप देखो यार, कोई बच्चा जो है बस इतना टाइम दिया तो एक मिनट और, क्योंकि ये सीरियस इशू है, वरना हम भी इस बारे में बात नहीं करते। सेवा कर रहे हैं यार बच्चे, और तो सत्रह साल पे लगभग एक बच्चा जो है बारहवीं पास करता है, ये मान के चलो, और रेस वगैरह मारना, लोग तीन तीन चार चार साल तैयारी करते रहते हैं, रेस मारते हैं, तो ये मान के चलो कि नाइनटीन ईयर्स पर जाके वो सिलेक्शन ले पाता है, ज्वाइनिंग हो पाती है नाइनटीन ईयर्स पर। वो चार साल सर्व करता है, तेईस साल का हो जाता है। तेईस साल के बाद आप सोच रहे हो, मतलब चार साल कहाँ बीतते हैं, आप बात आप भी जानते हो, चार साल क्या ही होता है, मतलब उसको पल पल यही लगता रहेगा कि यार कहीं मैं बाहर ना हो जाऊं, बाहर ना हो जाऊं, वो क्या ही मतलब उस चार साल के पीरियड को एंजॉय करने वाला है। उसके बाद वो आएगा, एक साल ऐसी निकल जाएगी, चौबीस साल का हो जाएगा, चौबीस साल के बाद वो तीन साल की ग्रेजुएशन करेगा, क्योंकि भाई कोई भी जॉब जो है उसके लिए ग्रेजुएशन चाहिए, तो चौबीस बीएससी भी करता है तो कम से कम सत्ताईस का हो गया, वो तो बीटेक तो कर ही नहीं रहा है, सत्ताईस साल का हो गया। अब वो थोड़ा प्राइवेट जॉब देखे या गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करे, और गवर्नमेंट जॉब के लिए तीस साल इज द हायर लिमिट, कईयों के लिए पच्चीस ही है, सीपीओ है उसके लिए पच्चीस ही साल है। तो ये आगे दिक्कत दे सकता है, ये अब मेरी राय तो आप समझ ही रहे हैं, आई कैन नॉट कमेंट वो सीधे सीधे किसी भी मतलब इस माध्यम से, बट प्रोज एंड कॉन्स हमने बात कर ली। मेरा मानना ये है कि यार सबको समय निकाल कर अपने थॉट्स जो है वो शेयर करने चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले। ये बहुत जल्द मैं कह रहा हूँ, अगर ये यहाँ पर शत प्रतिशत अप्लाई हो गया, आप एक से दो साल मैक्सिमम समय निकालो, एग्जाम सभी एग्जाम्स में ये अप्लाई होने वाला है। अगर ऐसा मतलब ऐसा मुझे लगता है, मैं कोई सरकार नहीं हूँ, बट ऐसा मैक्सिमम से मैक्सिमम एक से दो साल, क्योंकि इस पर पहले बीच बीच में बातचीत होती रही है। संडे 19 जून को आप किसी भी टाइम पर समय निकाल के अगर आप इससे इसके फेवर में then you should comment yes underscore AGNIPATH, आगे हैशटैग लगा देना, ट्विटर पर ट्वीट कर देना, जो आपकी भावनाएं व्यक्त कर सकते हो, कोई फोटो शेयर कर सकते हो प्लीज करिए, हैशटैग नो अंडरस्कोर AGNIPATH, तो जो भी आपका विचार है उसको रखिए। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, टिल then हंसते रहिए, कोशिश करिए हंसने की, मुस्कुराते रहिए, मेहनत करते रहिए।